Hello everyone, welcome back to knowledge review classes. आज हम बात करने वाले हैं नए टॉपिक्स के बारे में। math का नया टॉपिक्स है जिसको बोलेंगे congruence ऑफ ट्रायंगल, जिसको बोलते हैं त्रिभुज की सर्वांग क्षमता। सर्वांग क्षमता मतलब क्या होता है ये भी मैं बताऊंगा। उससे पहले बता दूं कि जो लोग पहली बार इस चैनल पर जुड़ रहे हैं, ठीक है, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, आपकी जो क्लासेस है डी ट्रिपल एस बी को फोकस किया गया है, ठीक है। आपकी जो math की क्लासेस चलेगी ये D triple S B based है, यानी आप कहेंगे बहुत सारे सब क्वेश्चन बच्चे ये पूछेंगे सर क्या सीटेट कवर हो जाएगा इसमें? जी हाँ, सीटेट कवर हो जाएगा, रीट कवर हो जाएगा, और बाकी चाहे यूपी टेट हो या स्टेट हो, कोई भी टेट हो या फिर कोई भी टीचिंग एग्जाम हो, हर एग्ज़ाम को डी ट्रिपल एस बी में ही कवर किया जाएगा। आप पूछेंगे सर आप डी ट्रिपल एस बी को ही क्यों फोकस कर रहे हैं? इसका रीज़न ये है कि डी ट्रिपल एस बी का जो एग्ज़ाम है, इसका जो पेपर है, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जब उठा के देखेंगे, इसका जो लेवल होता है काफ़ी हार्ड है। तो इस लेवल के अकॉर्डिंग्स हम प्रैक्टिस करेंगे ताकि इसके बाद जो भी आए, जैसे बोला जाता है ना एसएससी में सीजीएल के क्वेश्चन अगर आपने प्रैक्टिस कर लिया, चाहे सीएचएसएल हो चाहे एमटीएस हो, इसके बाद सारे एग्जाम निकल जाएंगे, math के क्वेश्चन कर पाएंगे। इसी तरह डी ट्रिपल एस बी में भी। आज हम जो टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं त्रिभुज की सर्वांग क्षमता। आपको बता दूं त्रिभुज की सर्वांग क्षमता होती क्या है। सबसे पहले ये जानिए, सर्वांग क्षमता जिसकी सभी चीज़ें सर्वांग, सभी अंग समान हो, सर्वांग क्षमता। जैसे ये मेरे पास त्रिभुज है, अब मैं बोल दिया कि ये दोनों भुजाएं बराबर हो तो क्या होंगी, ये भुजा, ये, ये साइड्स ये और इसका एक एंगल बराबर हो तो हो जाएगा ये साइड एंगल साइड, ठीक है। ये सर्वांगसम यानी सर्वांग क्षमता बोलते हैं। त्रिभुज की सभी भुजाएं जो बराबर होती हैं वो सर्वांगसम होते हैं। सर्वांगसम मतलब या तो दो भुजाएं बराबर हो या फिर एक भुजा दो कोण बराबर हो, इसमें से कुछ भी हो सकता है। आइए हम जानते हैं। Congruency of triangle, two triangle, two triangles are said to be congruent if all three corresponding sides are equal, all the three corresponding angle are equal. कहने का मतलब क्या है, किसी भी त्रिभुज की, कोई भी त्रिभुज हो, तीनों भुजाएं बराबर हो और तीनों एंगल्स, ठीक है, सभी एंगल्स बराबर हो तो वो सर्वांगसम कहलाएंगे। कैसे, अब इसकी डेफिनेशन हिंदी में पढ़ लेते हैं। दो त्रिभुज सर्वांगसम कहलाते हैं यदि तीनों संगत भुजाएं बराबर हो, ठीक है, और तीनों संगत कोण बराबर, संगत कोण मतलब करस्पॉन्डिंग एंगल बराबर हो, तो वो क्या कहलाएंगे आपके, क्या कहलाएंगे, करस, क्या करेंगे, Congruency of triangle, सर्वांगसम क्षमता कहलाएंगे। अब कॉन्ग्रुएंसी क्या होता है, Congruency of triangles जिसमें साइज शेप सब कुछ सेम होता है। अब जैसे इस फिगर में आपको देखने को मिलेगा, आप इस फिगर को ध्यान से देखेंगे, इसमें आपको क्या देखने को मिल रहा है, इस फिगर को, इस फिगर को देखिए, इन सभी में ये भुजाएं सब समान है, ठीक है, ये भी भुजा, ये भी भुजा और ये भी भुजा सब बना बराबर है, ठीक। तो ये क्या है, सर्वांगसम है, यानी ठीक है। इसको ये जो देखिए, एक चीज़ और बता दूं कि जब भी कुछ ऐसे, जब भी क्वेश्चन में ऐसे लागल लिखा होगा, ठीक है, अब ऐसे का मतलब क्या है, ये इसके ऊपर ऐसे आएगा ये वाली, तो समझिए इसको बोल रहा है सर्वांग क्षमता की बात कर रहा है, यानी सर्वांग क्षमता यानी सब कुछ बराबर, जिसमें सब कुछ समानता हो, जिसमें सभी अंग समान हो, वही सर्वांगसम होंगे। अब कंडीशन ऑफ सर्वांगसम मतलब सर्वांगक्षमता की शर्तें क्या हो सकती है, जैसे बोला जाए कि कौन सी भुजा बराबर है, कौन सा एंगल बराबर है, उसके बारे में हम जान लेते हैं। देखिए अगर एंगल की बात किया जाए तो सबसे पहले condition of congruency triple S, triple S का मतलब क्या होगा, साइड साइड साइड, भुजा भुजा भुजा। अब इसमें देखिए ये भुजा, इस त्रिभुज में आपको ये भुजा ये भुजा सब बराबर दिख रही है, और इसमें ये ये सब भुजाएं बराबर है, लेकिन एंगल डिफरेंट है, ठीक है। ये क्या है, इसको क्या बोलेंगे, सर्वांगसम, ठीक है। संगत भुजाएं बराबर हो, करस्पॉन्डिंग साइड आर इक्वल, इसमें सभी साइडें एक, एक बराबर। अब साइड एंगल साइड यानी आपकी दो भुजाएं बराबर हो और एक एंगल बराबर हो तो वो कहलाएंगी आपकी side angle side, S A S S, ठीक है। दो भुजाएं और उनके बीच का कोण बराबर हो, ठीक है। जब दो भुजाएं, मान लीजिए त्रिभुज एक ये है, एक त्रिभुज एक ये है, ये त्रिभुज ए है, ये त्रिभुज बी है। अब इस त्रिभुज में ये भुजा और ये भुजा, ठीक है, ये भुजा बराबर और ये भुजा और ये भुजा बराबर है, और ये एंगल, इन दोनों के भुजाओं के बीच का जो एंगल होगा ये थीटा, ये भी थीटा, ये भी बराबर हो तो क्या हो गया आपका, साइड एंगल साइड बोलेंगे। अब एंगल साइड एंगल, जैसे एंगल साइड एंगल, अब इसको देखा जाए एंगल साइड एंगल, अब इसको फिगर को देखिए और इसको देखिए, अब इन दोनों को देखा जाए इन दोनों के बीच, ठीक है। अब एंगल साइड एंगल मतलब दोनों कोणों, दोनों कोण एक दूसरे के बराबर हो और उनके बीच की भुजा बराबर हो, ठीक है। अब देखिए ये एंगल हुआ और ये एंगल हुआ, ये एंगल हुआ, ये एंगल, इसके बीच की भुजा एक दूसरे के बराबर है और ये सिंबल होता है सर्वांगसम का। याद रखिएगा ये क्वेश्चन में बार बार पूछता है। अभी मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अटेम्प्ट कराऊंगा, आपको दिखाऊंगा कि कैसे क्वेश्चन आता है। अगर आपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया तो उसके बाद सारे क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। उसके बाद आप कहेंगे कि सर आपने फ्री में कंटेंट जो दिया है वाकई हेल्पफुल है, आप जब पढ़ेंगे लगाएंगे तभी समझ पाएंगे, ठीक है। तो इसको क्या पढ़ेंगे, दो कोण और उनके बीच की भुजा बराबर होती है, किसमें, एस ए एस ए। अब राइट हैंड साइड की बात करते हैं। देखिए right hand R H S, इसको मैंने राइट हैंड साइड बोला, लेकिन एक्चुअली क्या होता है, राइट एंगल हाइपोटेनियस साइड। ये राइट, देखिए राइट एंगल की बात किया जाए तो 90 डिग्री पर होगा तो राइट एंगल होगी, और हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस ये बराबर, ये, ये बराबर होगा, ये बराबर होगा, और परपेंडिकुलर ये भी साइड से ये भी साइड बराबर होगी, ठीक है। तो याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं, देखिए ट्रायंगल की बात किया जाए, देखिए त्रिभुज A D B, A D B ये हुआ, और त्रिभुज देखिए त्रिभुज ए डी बी सर्वांगसम है, यानी करस, आ, कौन का ये सर्वांगसम है त्रिभुज A D C, A डी सी, आप समझ गए होंगे इसके सर्वांगसम है। इस पर चार एंगल आपको देखे, चार कोण आपको देखने को मिलेंगे जिसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। और एडी जो है परपेंडिकुलर, एडी जो है परपेंडिकुलर होगा एंगल बाई सेक्टर ऑफ, ठीक, angle by sector of A, ठीक है। अब ये जो एडी है, अब ये एंगल बाई सेक्टर है। आप कहेंगे सर एंगल बाई सेक्टर क्या होता है, इसके बारे में आप प्रीवियस लेक्चर में मैंने बता दिया हूँ, फिर मैं बता दे रहा हूँ कि जैसे ये भुजा है, स्ट्रेट, स्ट्रेट एंगल है, इसके बीच कितना एंगल बनेगा आपको पता है कि 180 डिग्री बनेगा। अब ये स्ट्रेट एंगल है, अब स्ट्रेट, स्ट्रेट एंगल आपने देख लिया, ठीक, स्ट्रेट लाइन है, इस पर एंगल बना। अब हमें कुछ मान लेते हैं एक एंगल ऐसे दिया हुआ है, ठीक है। अब ये एंगल कितना दिया है, टू थीटा दिया है। आप क्या जानते हैं इसको, इस एंगल को क्या जानते हैं कि आपका दिया है टू थीटा दिया है, ठीक। लेकिन इसी के बीच एक लाइन ऐसे जाती है जो इक्वल दोनों भुजाओं, इस भुजा को और इस भुजा को इक्वल डिवाइड करती है, यानी अब इसके बीच का कोण क्या होगा, थीटा हो गया, थीटा हो गया। तो ये जो लाइन होगी, ये जो लाइन है, ये इसके लिए क्या कहलाएगी, इन दोनों के, ये लाइन किन के लिए, इसके लिए और इसके लिए क्या कहलाएगी, ये लाइन जो होगी ये कहलाएगी आपकी बाइसेक्टर, ठीक है। जब दो भुजाओं को बीच से रेखा काटे और वो दोनों बराबर हों, ठीक है, बराबर बीच से काटे तो वो बाइसेक्टर कहलाती है, ठीक, समझ गए। अब इसी को बोला जाता है बाइसेक्टर। इसके बारे में मैंने एक्सप्लेन किया है, प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा। एडी, एडी मीडियन, अगर जब भी चीज़ मीडियन होगा तो एक कंडीशन और भी बता दूं, अगर ये मीडियन एडी अगर मीडियन है तो दो एक कंडीशन और होगा कि इन दोनों के बीच, यानी B D equal to D C, यानी B D equal to D C, अगर ये बराबर है तो समझ जाइए माध्यिका है, एडी माध्यिका होगी। अब, अब बी ए डी जो है perpendicular bisector of B C, A D जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है किसका, बी सी का, ठीक है, बी सी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, बिल्कुल सही बात है। अब इस रेखा पर, ये रेखा बी है और एक सी है, आप चाहे ये रेखा मैं बोल दूं कि बाइसेक्टर है या फिर ये बोल दूं कि बाइसेक्टर है, हो सकता है, ठीक। तो बस वही all four centre lie on A D, सभी सीधे बोला गया है कि सभी का सेंटर कहाँ लाई कर रहा है ये बता, एडी, इस एडी पर सभी का सेंटर लाई कर रहा है, सेंटर ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये देख, सब लाई कर रहा है, ठीक है। अब अगले पॉइंट्स पर आते हैं जो पूछे जाते हैं बार बार। देखिए ये जो बता रही है एक क्वेश्चन मान के चलिए या फिर इस कॉन्सेप्ट को, ये चीज़ें बार बार पूछी जाती हैं। सीटेट वाले बहुत ध्यान से सुनिएगा, सीटेट में क्वेश्चन आता है, कॉन्सेप्चुअल आता है, बच्चे छोड़ देते हैं। मात्र तीस सेकेंड या दस सेकेंड लगेंगे, अगर कॉन्सेप्ट पता है तो आप लगा लेंगे, लगा लेंगे। अब जैसे त्रिभुज P C A, P C A दिया है, ठीक। अब ये त्रिभुज हुआ पी सी ए, ठीक है। अब पी सी ए दिया है और सर्वांगसम होगा P C B, P C B. अब ये त्रिभुज ये वाला ये वाला दूसरे के बराबर सेम होंगे, ठीक है। अगर कोई त्रिभुज ऐसे बोल बना दे और कोई त्रिभुज ऐसे बना दे, ठीक है। अब ये बोल दे कि ये त्रिभुज एक दूसरे के सर्वांगसम है, तो वह सर्वांगसम का मतलब क्या है, इस त्रिभुज को इसको ऊपर उठाकर, मान लीजिए ये त्रिभुज को हमने ये वाले त्रिभुज के इसके ऊपर उठा कर रखा तो कैसे बनेगा, ये भी कुछ ऐसे बनेगा। कैसे बनेगा, कुछ ऐसे बन जाएगा, यानी डिक्टो सेम होगा, सर्वांग सम, जिसकी सभी सब कुछ समान हो, सर्वांग सम, ठीक। तो यही बोला गया है। बोला क्या है कि यहाँ बोला गया पी ए, पी ए जो हुआ और पी बी बराबर होंगे, P is any points, P कोई भी बिंदु हो सकता है, ठीक। और ये बोला गया है कि जो सी पॉइंट्स है और पी सी परपेंडिकुलर, ये जो लाइन है perpendicular bisector of A B, यानी जो पी सी लाइन है ये perpendicular bisector of A B की बाइसेक्टर है, ठीक, याद रखिएगा। अब केवियन क्या होता है, देखिए केवियंस आप पहली बार सुन रहे होंगे क्योंकि आप ज़्यादातर नहीं सुनेंगे, सीटेट वाले भी नहीं सुनेंगे। और, और देखिए ये, ये ज़्यादातर क्वेश्चन दे पूछने को मिलेगा किसमें, आपको, अ, एसएससी में भी देखने को मिल सकता है या डी ट्रिपल एस बी में देखने को मिलेगा। तो आइए इसको हम थोड़ा अच्छे से पढ़ते हैं ताकि आपके डाउट्स क्लियर हो जाएं। ये पॉजिटिव से मतलब फैक्टर ऑफ सेफ्टी में लेकर चल रहा हूँ कि ये भी क्वेश्चन इससे बन सकते हैं, तो ध्यान सुनिए। केवियन का मतलब क्या होता है ये जानिए। कोई भी याद यादृच्छिक रेखा जो शीर्ष को विपरीत भुजा से जोड़ती है, ठीक है। अब कोई भी रेखा, ठीक है, कोई भी, कोई भी रेखा जो है, मान लेते तो कोई भी रेखा आपके पास है और शीर्ष को, कोई भी रेखा शीर्ष को विपरीत भुजा से जोड़ती है, ये देखिए ये कुछ इस तरह विपरीत भुजा। अब ये देखिए ये त्रिभुज है, अब कोई भी रेखा मान लीजिए ये रेखा कौन सी रेखा, अब ये रेखा जा रही है, अब रेखा यहाँ से जुड़ी, एक रेखा यहाँ से गई, जो शीर्ष को विपरीत भुजा से जोड़ती है वो कहलाती है cevian. Any random line which join vertex to opposite sides, ठीक है, इसको अपोजिट साइड से जोड़ती है इनके बीच। अब ये देखिए ये लाइन, ये लाइन क्या कहलाएगी इसके लिए, ध्यान से देंगे, ए डी और ए ई आर के, ए डी ये लाइन और ये लाइन दोनों क्या केवियन कहलाएगी, ठीक है, यही इनमें बोला गया है। अब आगे आते हैं। अब देखिए ए डी एल्टीट्यूड भी कहते हैं और ए ई, ए डी को एल्टीट्यूड बोल दिया गया है और angle bisector of angle A, A E, A E angle bisector है, मतलब सम एंगल बाइसेक्टर के बारे में मैंने बताया है, अगर आपने नहीं देखा तो फिर से बोल रहा हूँ, पीछे आप वीडियो देख से लिख सकते हैं, ये लेक्चर इस पर बना हुआ है, उस लेक्चर को देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। अब हम अब इस ट्रायंगल की बात करेंगे। इस ट्रायंगल में ऐसा क्या है जो आपको पढ़ना आवश्यक है। अगर पूछ दिया एंगल डी ए सी, अगर पूछ दिया ये एंगल पूछ दिया क्या है, ये एंगल पूछ दिया क्या है, तो आप कैसे निकालोगे? आप बताओ, आप इसके बीच का एंगल कैसे निकालोगे? ये पूछ दिया मान लें एंगल थीटा है, अब ये थीटा, ठीक है, और ये एंगल हमें बताना है, ये एंगल थीटा है। अब बताइए इस एंगल के बीच एंगल थीटा है कितना होगा, तो आप क्या करोगे? सबसे पहले क्या करोगे, आप एंगल लिखोगे बी, ये एंगल पता होगा, ये एंगल पता होगा, ठीक है। तो क्या करोगे, angle B minus angle C divide by दो, दो डिवाइड बाई दो से डिवाइड कर देंगे, जिससे हमें डिवाइड कर देंगे, जिससे डी ए सी यानी एंगल आपको क्या मिल जाएगा, ये एंगल पता चल जाएगा, ठीक, समझ गए आप। आइए आगे बढ़ते हैं। आप ये देखिए त्रिभुज है, देखिए इस पर क्वेश्चन बड़े धड़ल्ले से आते हैं, बहुत धड़ल्ले से इस पर क्वेश्चन आते हैं और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मानिएगा इसको, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसको लगाइएगा क्योंकि ये बार बार पूछे जाते हैं। अब इस पर क्या पूछे जाते हैं वो आप जान लीजिए। अब दे दीजिए, देगा क्या, देखिए किसी भी त्रिभुज के अंदर कोण जो बनेंगे, कि त्रिभुज के तीनों कोण का योग कितना होता है, 180 डिग्री आपको पता है। तो बोल देगा कि हमें एंगल बताना है, ये वाला एंगल बताना है, ये एंगल बताइए कितना होगा। बोल देगा एंगल, एंगल बी आई सी बताइए कितना होगा। तो आप कहेंगे बी आई सी कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, बी आई सी निकालने के लिए सबसे पहले करना क्या है, 90 डिग्री ऐड करो प्लस जो ये एंगल है एंगल ए बाई टू, ठीक है, एंगल ए बाई टू कर दो तो आपका निकल जाएगा क्या, बी आई सी, यानी ये एंगल निकल जाएगा। समझ गया आप, ठीक। और एक कंडीशन मान लेती है फिगर, ये फिगर कुछ इस तरह बन गया, जैसे पहले फिगर क्या बना था, पहले फिगर ये इसके अंदर बना था, लेकिन कुछ कंडीशन ऐसे भी हो सकते हैं फिगर इसके बाहर बन गए। जैसे अब मान लीजिए भुजा ऐसी बढ़ गई, ये भुजा ऐसी बढ़ गई और ये कुछ इस तरह बन गया। अब ये पॉइंट्स ये ओ था, लेकिन अब पॉइंट्स ये ओ यहाँ शिफ्ट हो गया, तब इसको कैसे लगाओगे, तो ये एंगल कैसे फाइंड आउट करोगे, बी सी ओ, यानी एंगल बी ओ सी क्या होगा, 90 minus angle A by two, क्या है, समझ गया, ठीक। ये था कंडीशन और जिसके बारे में हमने बताया, बाकी सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। हाँ एक चीज़ और बता दूं कि आपके जो लेक्चर्स प्रोवाइड किए जाते हैं ना, बहुत ही अच्छे से प्रॉपर नोट्स तैयार किया जाता है हर एक चीज़ को जो आपके एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। आपको मैं दिखा दूं कि ये टॉपिक्स आपको एक बार मैं दिखा देता हूं सारे टॉपिक्स जो जो हम कवर करने वाले हैं इस वीडियो में, ताकि आपको डाउट्स ना हो। देखिए आपको बता दूं कि सारे डाउट्स आपके नंबर सिस्टम हुए, एलसीएम हुए, डिविजिबिलिटी हुआ, रिमाइंडर हुआ, यूनिटरी लॉ हुआ, प्रॉफिट लॉस हुआ, एसआई हुआ, और ये देखिए मैथमेटिकल ऑपरेशन हुआ, ये सब हम करेंगे। और geometry का लेवल हम कहाँ तक करेंगे, देखिए आपको बता दूँ geometry का लेवल अगर मैं देखा जाऊँ तो वन टू थ्री। अब geometry का ही पार्ट्स है लाइन और एंगल्स। देखिए geometry का ही पार्ट्स है लाइन और एंगल्स। अब लाइन और एंगल्स में हमने स्टार्ट कर दिया है, ये पार्ट्स है geometry का, किसका पार्ट है। अब ये आपको जितना अभी तक मैंने पढ़ाया है इससे अगर इसको लगा लिए, इसको लगाने के बाद तो समझ जाइए कि आपके सारे क्वेश्चंस, ठीक है। अगर आपके लाइन और एंगल से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए, मात्र चार क्वेश्चन पूछे जाए या दस क्वेश्चन पूछा जाए, आप फुल में फुल करके आएंगे, क्योंकि ये सब कॉन्सेप्चुअल है और ये सारे क्वेश्चन ज़्यादातर पूछने को मिलेंगे कहाँ पर आपको, आपको सीटेट में पूछने को मिलेगा, डी ट्रिपल एस बी मिलेगा, रीट में मिलेगा, या फिर आप कोई भी वन डे एग्ज़ाम दे रहे हो, ठीक है, चाहे जॉब्स के लिए हो चाहे फिर किसी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए हो, सभी में ये पूछे जाते हैं अगर maths टॉपिक्स है तो। लाइन और एंगल्स के बारे में हमने पढ़ा दिया। अब हम अगला टॉपिक्स देखेंगे इसके बाद कोऑर्डिनेशन।
कोऑर्डिनेशन geometry देखेंगे, जो अगले वीडियो में देखा जाएगा। हाँ, आपको वीडियो कैसा लग रहा है एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोग, क्योंकि आपके कमेंट से ही हमें मोटिवेशन मिलता है और हम वीडियो को और बेहतर बनाएंगे और आपको content free of cost provide किया जाएगा, ताकि आपको कोई डाउट्स ना हो, ना ही असुविधा हो। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।